नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand सरकार की टीएसी को रद्द कर सकते हैं राज्यपाल। राज्यपाल रमेश बैस Jharkhand सरकार की ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल टीएसी को रद्द कर सकते हैं। ऐसा वह पांचवी अनुसूची के प्रावधानों के तहत कर सकते हैं और Jharkhand सरकार द्वारा बनाई गई टीएसी नियमावली को असंवैधानिक करार दे सकते हैं। टीएसी को रद्द करने के लिए राजभवन द्वारा कानूनी पहलुओं का अध्ययन करा लिया गया है। राज्यपाल ने इस मामले में अटार्नी जनरल सहित सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता आत्माराम एन एस नाडकर्णी और Jharkhand हाईकोर्ट के अधिवक्ता सुभाषिस रसिक सोरेन से सलाह ले ली है। राज्यपाल यदि टीएसी को रद्द करते हैं तो 2021 के बाद की बैठकों में लिए गए सभी निर्णय औचित्यहीन हो जाएंगे। राज्यपाल द्वारा सुझाए गए निर्देशों का पालन कराने या नहीं करने, नई नियमावली तथा इसके आधार पर बैठक कर निर्णय लेने के संबंध में मुख्य सचिव को रिमाइंड भेजकर जानकारी मांगी गई थी। राज्य की गलत नीतियों के कारण शिक्षकों के नब्बे हजार पद रिक्त। केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने Jharkhand सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने गुरुवार को राज्य अतिथिशाला में केंद्रीय योजनाओं, समग्र शिक्षा अभियान तथा प्रधानमंत्री पोषण योजना तथा राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुपालन की समीक्षा के बाद राज्य में बड़ी संख्या में रिक्त पदों के लिए राज्य सरकार को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा है कि इसकी गलत नीतियों के कारण तमाम बहाली फंसी है। राज्य में शिक्षकों के ही नब्बे हजार से अधिक पद रिक्त हैं। ऐसे में राज्य में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की उम्मीद नहीं की जा सकती। केंद्रीय राज्य मंत्री ने पिछली सरकार में लागू नियोजन नीति को रद्द करने पर सवाल उठाते हुए कहा है कि राज्य सरकार को नई नीति बनाने के बाद ही पुरानी नीति रद्द करनी चाहिए थी। नई नीति बनाने से पहले पुरानी नीति रद्द करने से ही तमाम बहालियां फंसी है। स्थिति यह है कि आज राज्य की सभी बहालियां कोर्ट चली जा रही है। किसानों को धान खरीद पर दस रुपया बोनस देगी सरकार पर बीजेपी का तंज। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में गुरुवार को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक में सूखे की मार झेल रहे किसानों को साल 2022-23 में उनके उत्पादित फसल के न्यूनतम समर्थन मूल्य पर प्रति क्विंटल के हिसाब से दस रुपये का बोनस देने का फैसला लिया गया। मालूम हो कि Jharkhand के किसानों ने इस साल सूखे की भयंकर स्थिति का सामना किया है। मालूम हो कि केंद्र सरकार ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए सामान्य किस्म के धान के लिए बीस सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल और एक ग्रेड के लिए बीस सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल तय किया है। आवासीय स्कूलों में शिक्षक नियुक्ति में महिलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षण। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में गुरुवार को Jharkhand कैबिनेट की हुई बैठक में आवासीय विद्यालय में शिक्षकों की सीधी नियुक्ति के मामले में महिलाओं को 50 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण देने का निर्णय लिया गया।
अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत आवासीय विद्यालय में शिक्षकों की सीधी नियुक्ति में Jharkhand राज्य की महिलाओं को 50 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण प्रदान करने को लेकर Jharkhand राज्य कल्याण विभागीय आवासीय विद्यालय शिक्षक नियमावली 2017 से आच्छादित शिक्षकों के पद को Jharkhand पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण अधिनियम 2001 के दायरे से बाहर करने की स्वीकृति दी गई। हाई स्कूल शिक्षक मामला में सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए मुख्य सचिव। शुक्रवार को Jharkhand के मुख्य सचिव सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति मामला को लेकर दायर अवमाननावाद की सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई, जिसमें मुख्य सचिव तलब किए गए थे। मामले की अगली सुनवाई 9 दिसंबर को होगी। बता दें, हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति मामले में दायर अवमाननावाद की सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। मामले पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने राज्य सरकार को अब तक नियुक्त हुए अभ्यर्थियों के अंतिम कट ऑफ को आधार मानकर इस केस के सभी पिटीशन की मेधा सूची तैयार करने का निर्देश दिया है। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान उच्चतम न्यायालय के निर्देश पर Jharkhand के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह अदालत में पेश हुए। सरकार की ओर से जाने माने अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने पक्ष रखा। वहीं प्रार्थी सोनी कुमारी की ओर से अधिवक्ता ललित कुमार ने पक्ष रखा है। मामले की अगली सुनवाई 9 दिसंबर को तय की गई है। स्वास्थ्य मंत्री ने की एमडीए अभियान की शुरुआत। Jharkhand में फाइलेरिया और कालाजार के प्रति लोगों में जागरूकता लाने के लिए अभियान की शुरुआत की गई है, जिसे फाइलेरिया के ज़्यादा मरीज वाले सात जिलों से शुरू किया गया। यह अभियान पंद्रह दिनों तक चलेगा। इसके अलावा कालाजार के लिए एक कैंपेन भी लॉन्च किया गया है। बता दें, Jharkhand में वेक्टर जनित बीमारी फाइलेरिया के पचास हज़ार से अधिक मरीज हैं। वहीं राज्य के चार जिले पाकुड़, dumka, साहेबगंज, गोड्डा में अभी भी कालाजार के मरीज हैं। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने फाइलेरिया के ज़्यादा मरीज वाले सात जिलों में एमडीए, आईडीए की शुरुआत की है। साथ ही फाइलेरिया और कालाजार के लिए कम्युनिकेबल कैंपेन भी लॉन्च किया है, जिसमें प्रख्यात अभिनेता मनोज बाजपेयी लोगों को फाइलेरिया और कालाजार के प्रति जागरूक करते नजर आए। Ranchi में गोलगप्पा खाने से एक ही परिवार के छह सदस्य बीमार। Ranchi के गांव में ठेला पर गोलगप्पा बेचने वाले से गोलगप्पा खाकर एक ही परिवार के छह सदस्य बीमार पड़ गए हैं, जिसमें से तीन की हालत गंभीर है, आईसीयू में उपचाराधीन है। घटना मांडर थाना क्षेत्र की है। बता दें, Ranchi जिला के मांडर थाना क्षेत्र के गोरे करमटोली गांव में गोलगप्पा खाने से एक ही परिवार के छह लोग बीमार हो गए। बीमार लोगों में असगरी बेगम और उनके पांच बच्चे शामिल हैं। इनमें तीन लोगों की स्थिति गंभीर है, जिन्हें मांडर मुख्यालय स्थित मिशन कंटेंट लिवास अस्पताल के आईसीयू वार्ड में भर्ती कराया गया है, जहां तीनों का उपचार चल रहा है।
मजदूर संगठनों का देशव्यापी विरोध दिवस। मजदूर संगठनों ने देशव्यापी विरोध दिवस बुलाया है। इसके तहत Ranchi में राजभवन के पास सभी प्रदर्शनकारी जुटेंगे और अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन करेंगे। बता दें, विभिन्न श्रमिक संगठनों की ओर से आज देशव्यापी विरोध दिवस का आह्वान किया गया है, जिसमें केंद्र सरकार की अलग अलग योजनाओं के प्रति विरोध दर्ज कराने के लिए यह प्रदर्शन है, जिसमें कोल कारखाना, मेडिकल निर्माण से लेकर सभी सेक्टर के मजदूर और कर्मचारी शिरकत करेंगे और अपना विरोध जताएंगे। Ranchi में राजभवन के पास लोग विरोध प्रदर्शन करेंगे। आज देश भर में काम करने की जगह और सार्वजनिक स्थानों पर श्रमिक संगठनों द्वारा विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। जनता बचाओ देश बचाओ के नारे के साथ देशव्यापी विरोध दिवस मनाया जा रहा है। विरोध प्रदर्शन के बाद प्रशासनिक अधिकारियों के माध्यम से राष्ट्रपति को पत्र भेजा जाएगा। cm Hemant की पीएम मोदी को चिट्ठी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चिट्ठी लिखी है। सीएम ने पत्र में वन संरक्षण नियम 2022 पर कड़ी आपत्ति जताई है। उन्होंने पत्र के माध्यम से कहा है कि ये नियम स्थानीय ग्राम सभा की शक्ति को कमजोर करते हैं। मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री से कहा है कि वन संरक्षण नियम 2022 के जरिए वनवासी समुदाय के लाखों सदस्यों का जंगल पर अधिकार खत्म हो जाएगा। सीएम ने तल्ख लहजे में कहा है कि इस नियम के जरिए बहुत बेशर्मी से स्थानीय ग्राम सभा की शक्ति को कम कर दिया गया है। लाखों वनवासी इससे प्रभावित होंगे। लोबिन हेम्ब्रम फिर से हमलावर हुए cm Hemant पर। Jharkhand में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने फिर से अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। कल्याण विभाग द्वारा संचालित छात्रावासों में अव्यवस्था के मसले पर हेमंत सोरेन की अगुवाई वाली महागठबंधन सरकार पर हमला बोलते हुए लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि उनकी नींद खराब कर देंगे। लोबिन हेम्ब्रम गुरुवार को उपराजधानी dumka में छात्र समन्वय समिति द्वारा आयोजित महारैली में शामिल हुए थे। महारैली में शामिल बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि यदि एक निर्धारित समय सीमा के अंदर छात्रावासों की समस्या का समाधान नहीं हुआ तो हम सरकार की नींद हराम कर देंगे। Jharkhand में बिजली संकट। राजधानी समेत पूरे राज्य में बिजली कटौती जारी है। सुबह शाम के अलावा अब दिन में भी लोड शेडिंग कर आपूर्ति हो रही है। इस कारण लोगों को परेशानी हो रही है। राज्य में 550 मेगावाट की लोड शेडिंग की गई। हालांकि रात आठ बजे किसी तरह राजधानी Ranchi को फुल लोड बिजली दी गई। वहीं लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, लातेहार, पलामू, गढ़वा, खूंटी, सरायकेला, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, dumka व देवघर समेत संथाल परगना के सभी इलाकों में सात से आठ घंटे तक बिजली कटौती की गई। इधर Ranchi में जरूरत की आधी बिजली भी नहीं मिल रही थी। Jharkhand में ई कचरा से कैसे निपटा जा सकता है? अधिकतर लोग अपने मोबाइल फ़ोन या टेलीविज़न सेट का निपटारा कैसे करते हैं? आमतौर पर हम शुरुआती तौर पर इसे कबाड़ को बेच देते फिर एक कबाड़ी वाले जरूरी सामान को छांट कर बाकी को फेंक देते हैं। यही फेंका हुआ इलेक्ट्रॉनिक कचरा हमारे पर्यावरण के लिए घातक है। बता दें, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के 2020-21 के आंकड़ों के अनुसार Jharkhand से प्रत्येक वर्ष 660 मीट्रिक टन ई कचरा रिसाइकल किया जा रहा है, लेकिन एक बड़ा हिस्सा हर वर्ष डंप भी हो रहा है, क्योंकि अनुमान है कि देश भर में कुल ई कचरे के सिर्फ पंद्रह फीसदी हिस्से का ही निपटारा हो पाता है। Ranchi शहर में एक संगठित रिसाइकल प्रत्येक माह करीब 25 टन से अधिक ई कचरा इकट्ठा कर रहा है। वहीं असंगठित कबाड़ी का व्यापार करने वाले तीन गुना अधिक ई कचरे संग्रह कर रहे हैं। Jharkhand में ट्रांसजेंडर की सुरक्षा के लिए अलग बोर्ड का होगा गठन। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि ट्रांसजेंडर की सुरक्षा के लिए राज्य में अलग से बोर्ड गठित किया जाएगा। देश के अन्य राज्यों में अगर बोर्ड या एक्ट बनाया गया है तो उसको आत्मसात किया जाएगा या नए सिरे से गठन भी किया जाएगा। एड्स से संक्रमित इक्यावन सौ इक्कीस लोगों को पेंशन का लाभ दिया जा रहा है। वहीं दस हजार आठ सौ एड्स संक्रमितों को राशन कार्ड भी जारी किया गया है। वह गुरुवार को श्याम प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय सभागार में विश्व एड्स दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में बोल रहे थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.